अगर मेगलडॉन और ब्लू वेल की लड़ाई हो जाए तो कौन जीतेगा? मेगलडॉन जो कि दुनिया की सबसे खतरनाक शार्क है इसके जबडे और दात इतने थाकतवर हैं कि ब्लू वेल भी उनका सामना नहीं कर सकती इसका मूद 10 फीट तक बड़ा हो सकता है ये किसी इंसान को ऐसे खा जाती है जैसे हम तुर्टुरे खाते हैं इस खतरनाक शार्क की लंबाई 15-18 मीटर होती है जबकि ब्लू वेल की लंबाई 30 मीटर होती है लेकिन फिर भी इनकी डायरेक्ट फाइट में मेगलडॉन हमेशा जीतती है ब्लू वेल को खतम करने के लिए उसका एक ही बाईट काफी है इसलिए ब्लू वेल कभी मेगलडॉन से पंगी लेती ही नहीं है और अगर कभी पंगा हो वी जाये तो समुंदर की गहराई में अंदर भाग जाती है